हजारों सालों से देवी देवताओं के बीच में चलती लड़ाई झगड़े को अब खत्म करने का वक्त आ चला था, जब देवी अथीना, जो कि मानी जाती है युद्ध और ज्ञान की देवी, उसने बुरे देवताओं के साथ जंग लड़ने के लिए कुछ नाइट्स यानी कि योद्धाओं को अपने साथ में जोड़ लिया। ये जंग एक लंबे समय तक चली और आखिर में वो एक इंसानी रूप में धरती में आ गई, मगर भविष्यवाणी का कहना था कि वो एक बार जरूर अपने असली रूप में आएगी और जिस दिन धरती पर ये असली रूप में आ गई उस दिन इस धरती को खत्म होने से कोई रोक नहीं सकता। एंड then scene shift होता है कहानी के one of the main lead character Seiya पर, जो कि इस वक्त एक अपनी बचपन की फोटो को देखकर अपनी सिस्टर पेट्रिशिया को याद कर रहा था, क्योंकि पेट्रिशिया उसे बचपन में लड़ाई वगैरह करना सिखाया करती थी और वही थी जिसके पास में एक ऐसा खास ताबीज था जो कि जरूरत पड़ने पर चमकता था। मगर एक दिन उसकी बहन उससे जुदा हो गई और वो ताबीज हमेशा के लिए सैया के पास आकर रह गया। देन हम देख पाते हैं कि वो एक रिंग में होता है या फिर कहें कि एक फाइटिंग कॉम्पिटिशन में, जहां पर केसियोस आकर उसे बताता है कि नन्हे लड़के अब तेरी बारी है और अब पिछली बार की तरह नाचने मत लगना, तुझ पर बहुत पैसा लगा है और अगर तेरी किस्मत अच्छी रही तो अगली बार तुझे मुझसे फाइट करने का मौका भी मिलेगा। तो बेसिकली केसियोस जो था वो यहाँ का एक महान योद्धा था जिसे लड़ना वड़ना बहुत अच्छे तरीके से आता था, मगर आज तक कभी उसकी सैया के साथ में फाइट नहीं हुई थी। एंड then यहाँ पर हम उस फाइटिंग रिंग को देख पाते हैं। यहाँ पर एक वॉल्टर नाम का फाइटर जिसने अभी तक ऑलरेडी दो धुरंधर को धूल की पटकनी दे दी थी, अब यहाँ पर उसकी जंग थी सैया के साथ में। अब जैसे कि सैया मारने से ज्यादा बचने में बिलीव रखता था तो वो काफी बार उससे डिफेंस करता जाता है, मगर ये बातें कैसी उसको रास नहीं आती क्योंकि बहुत सारा पैसा लगा हुआ था। एंड then अब वो खुद ही उस फाइटिंग रिंग में आकर के सैया के साथ में फाइट करने लगता है। वो एक बहुत ही शानदार प्लेयर था, लड़ना बहुत अच्छे तरीके से आता था, इसी कारण वो सैया को पटक कर मारने ही लगता है। मगर तभी हम देख पाते हैं कि एक फाइनल पटकनी से पहले ही सैया के दो पंख खुल जाते हैं और वो जमीन पर गिरने से बच जाता है और इसी के साथ कैसियस को मारकर हराकर वहां से निकल जाता है। अब इस फाइट के खत्म हो जाने के बाद में दो अलग-अलग इंसिडेंट्स हम व्यूअर्स के सामने आते हैं। सबसे पहला, सैया के पास में कुछ अनजाने लोग आते हैं जो कि उसे अपनी टीम में मिलने के बारे में कहते हैं। वहीं दूसरा, कैसियस एक ऐसे अनजाने शख्स को कॉल करके बता देता है वो ऊर्जा वाले लड़के की तलाश जो तुम पिछले कई सालों से कर रहे थे वो मिल चुका है। तो ये जो अनजाना शख्स जो कि अपने आप का नाम एलमन बताता है और कहता है कि तुम्हारे अंदर वो ऊर्जा है जो कि इस दुनिया के रक्षक, युद्ध और ज्ञान की देवी अथीना का रक्षक बनेगा। खैर इस वक्त सैया को ये सारी बातें समझ में आ नहीं रही थी और ऊपर से कैसियोस ने गुराड नाम की एक ऐसी औरत को फोन कर दिया था जो कि थी तो बेसिकली एलमन की एक्स वाइफ, मगर इस बार वह इस ऊर्जा युक्त छोरे को खत्म करने के लिए आई थी। एंड देन यहाँ पर एलमन का ड्राइवर माइलो अपनी गन लेकर के गुराड के गुंडों को खत्म करने की कोशिश करता है, मगर ये जो गुंडे थे इनके अंदर एक ऐसा प्रोटोटाइप फिट था कि इनकी स्पीड सुपर स्पीड और स्ट्रेंथ सुपर स्ट्रेंथ में बदल चुकी थी। तो खैर यहाँ पर माइलो की गोलियां भी कुछ खासा अच्छा काम नहीं कर पा रही थी। देन ये लोग यहाँ से भागना ही सही समझते हैं एंड देन ये अपनी गाड़ी में बैठ करके बहुत दूर निकल पड़ते हैं, लेकिन उनका जो स्पेस क्राफ्ट।
था। वो इन लोगों के ऊपर धनाधन गोलियां बरसाए जा रहा था, लेकिन कैसे तैसे ये फुल स्पीड में वहां से निकल करके खुद के एक प्राइवेट स्पेस क्राफ्ट में बैठ करके उस जगह से निकल जाते हैं। सैया को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आप लोग कौन हो, वो लोग कौन है जो मेरे ऊपर इतने सारे हमले कर रहे हैं। तो यहाँ पर माइलो और एलमन उसे समझाने की कोशिश करता है, मगर वो समझ नहीं रहा था, इसलिए उसे एक बिजली का झटका दे दिया जाता है। एंड then यहाँ पर एक पास्ट का सीन भी दिखाया जाता है कि कैसे पेट्रिशिया अपने भाई को बचाने के लिए एक अलमारी में बंद कर देती है। उसके पास में भी कुछ ऊर्जा थी, इसी वजह से गोराड ने आकर के पेट्रिशिया को अपने कब्जे में कर लिया। मगर अच्छी बात यह थी कि पेट्रिशिया के जाने से पहले उसने अपना खास ताबीज सैया को दे दिया था। और अब जब ये लोग प्लेन में बैठे होते हैं तो एल्मन बताता है कि ये काफी पुरानी लड़ाई है, जहां पर देवी देवताओं के बीच में हुई जंग के कारण हम इंसानों को भी कुछ ऐसी ताकत मिल गई जिससे हमारे पास सुपर पावर्स आ गई। अब बेसिकली सीन ये हुआ था कि जो योद्धा एथीना के इंसानी रूप को धरती पर बचाकर लेकर आया था, तो जो उसका सूट था उसी के सूट से कई ऐसे ताबीज बना दिए गए जो कि किसी भी ह्यूमन को एक सुपर सूट दे सकता था। और फिर जिसको भी सुपर सूट मिलेगा वो बनेगा the knight of zodiac, यानी कि अथेना के योद्धा, जो कि बुरे देवों के खिलाफ जंग लड़ने में उसकी मदद करेंगे। खैर इस वक्त सैया को ये सारी बातें बेकार लग रही थी और वो पूछ भी रहा था कि आखिर अथेना कौन है, ये जगह क्या है, तुम कौन हो। जहाँ पर एल्मन बताता है कि एक टाइम पर मैं सिर्फ एक बिजनेसमैन हुआ करता था, मगर जिस वक्त मुझे अथेना मिली तो मैं और मेरी वाइफ उसे घर पर ले आए, और जिस वॉरियर ने अथेना को धरती पर लाने के लिए अपनी जान गंवा दी उसके सूट से काफी सारे ताबीज बनाए गए जिनसे कि और भी अलग अलग योद्धा बन सके। मगर उनका काम है अथेना को बचाना। मगर दिक्कत की बात यह है कि जब अगर अथेना अपने एक्चुअल देवी यानी कि गॉडेस वाले फॉर्म में आएगी तो ये पूरी की पूरी धरती ही तबाह हो सकती है। और इसी के साथ हम एल्मन की बेटी यानी कि सियाना को देख पाते हैं, जो कि वही अथेना की ह्यूमन फॉर्म थी, मतलब आगे चल करके अथेना बनेगी। तो यहाँ पर ये लोग बैठ करके खाना खा रहे थे कि तभी एल्मन के पास एक इंपॉर्टेंट कॉल आता है, वो बाहर निकल जाता है और तभी हम देख पाते हैं कि थोड़े थोड़े टाइम के अंदर अथेना को यानी कि सियाना को झटके आते थे, दौरे पड़ते थे उसे, और वो अब अथेना बनने के बहुत ज्यादा करीब थी। अब जाहिर सी बात है अगर देवी इस धरती पर आएगी तो उसे खत्म करने के लिए दूसरे देव भी आएंगे, और अगर उनका झगड़ा हुआ तो पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। इसीलिए इन सभी को रक्षक की तलाश थी, यानी कि पेगासस की, जो कि अथेना की रक्षा करेगा। वहीं दूसरी तरफ हम गुराड को देख पाते हैं जो कि इस वक्त आए होते हैं उसी रिंग के अंदर और चेक कर रहे थे कि क्या सचमुच उस लड़के में वो ऊर्जा है जो कि अथेना का रक्षक बनने के काबिल है। तो यहाँ पर जो नीरो नाम का गुराड का असिस्टेंट होता है वो बताता है कि हाँ वो लड़का जरूर उसके पास में वो ताबीज है जिसकी वजह से उसमें पेगासस बनने की क्षमता है। अब यहाँ से कहानी बहुत ज्यादा घूमी फिरी हुई है, इसलिए उसे एक ही लाइन में explain कर देता हूँ। तो बेसिकली कोई देवों वाला दुश्मन तो इस पूरी movie में था नहीं, जस्ट खाली इंसान ही थे जो कि डर रहे थे कि अगर अथीना अपने असली रूप में आ गई तो धरती तबाह कर देगी। लेकिन अथीना को समझाया भी तो जा सकता था, ये इंसानों ने सोचा नहीं, इसलिए कुछ लोग यानी कि कहा जाए तो एलमन की बीवी ही अथीना को उसके एक्चुअल फॉर्म में आने से रोकने की कोशिश करती है, ताकि वो दुनिया को बचा सके। जबकि एलमन का यह सोचना था कि फ्यूचर में जब ये लड़की बड़ी होकर के अथीना बनेगी तो और भी दुश्मन आएंगे, तो उसके लिए सबसे पहले उसके सारे रक्षकों को ढूंढना पड़ेगा ताकि फाइट के लिए उन्हें तैयार किया जा सके। तो कुल मिलाकर के दोनों लोग ही अपनी अपनी जगह पर सही थे, मगर ये जो हस्बैंड वाइफ यानी कि एलमन और गुराड थे, इनके बीच में डिस्प्यूट्स चल रहे थे। ये लोग थे तो बहुत ज़्यादा अमीर, हर किसी का अलग अलग प्राइवेट आइलैंड पर बहुत शानदार रेजिडेंशियल था, मगर थे ही एक दूसरे के खिलाफ ही। तो यहाँ पर गुराड कैसी उसको प्रोटोटाइप नाम की एक खास पावर दे डालती है, जो कि उसके पुराने सभी सोल्जर्स में भी थी, जिसे मिलने के बाद तो वो अपने दुश्मन सैया को खत्म करने के लिए तैयार था। उसका मकसद किसी देवी देवताओं की जंग में शामिल होना नहीं, बल्कि सिर्फ सैया को खत्म करना था, क्योंकि रिंग में उसने उसकी बेइज्जती करी थी। अब यहाँ पर हम सैया को देख पाते हैं जो कि बचपन से बहुत ज़्यादा गरीब था, क्योंकि एजुकेशन ठीक से मिली नहीं थी और पूरा जीवन ही उसने अपनी बहन को ढूंढने में निकाल दिया था। दैट इज वाई अमीर जिंदगी क्या होती है उसके बारे में उसे कुछ भी मालूम नहीं था। कि तभी सियाना अगर उसे बताती है कि देखो अमीर होना कोई बहुत बड़ी किस्मत की बात नहीं, हालांकि है हमारे पास में लाखों करोड़ों रुपए जिसकी वजह से आज हम कुछ भी खरीद सकते हैं, मगर लाइफ में सुकून नहीं है, क्योंकि मेरी बॉडी जो कि किसी भी वक्त एक देवी में बदल सकती है, तो न जाने अब देवी बनकर के वो इस धरती को बचाएगी या फिर खत्म करेगी, तो तुमसे ज्यादा जिंदगी की टेंशन तो मुझे है। खैर यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो बातचीत हुई थी तो कहीं ना कहीं इन दोनों के ही बीच में अट्रैक्शन बढ़ जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम गुराड को देख पाते हैं, जिसके बचपन में दोनों हाथ पूरी तरीके से खराब हो चुके थे, क्योंकि उसने देवी अथीना को जो गोद में उठाया था, तो अब वो उस खास योद्धा के कवच से निकली हुई कुछ पावर्स को यूटिलाइज करके अपने हाथों में एक ऐसा गैजेट पहन लेती है जो कि लोगों की लाइफ की पावर को खींच सकता है। मगर इनका मकसद सिर्फ पावर पाने के अलावा दूसरा ये भी था कि कैसे भी करके इस लड़की यानी कि सियाना के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके कि आखिर वो देवी बनेगी कब। तो ये लोग जो एलमन के बॉडीगार्ड को पकड़कर लेकर आए थे वो उससे पूछने की कोशिश करते हैं कि बताओ आखिर तुम उस सियाना के बारे में क्या जानते हो, मगर वो इतना हार्ड बंदा था कि वो कुछ भी नहीं बताता। वहीं दूसरी तरफ सियाना आकर के सिया को एक बैग देती है जिसके अंदर बहुत सारा फूड था और वो कहती है कि तुम्हें अब ट्रेनिंग के लिए जाना है। और अब जैसे कि अच्छा खाना इस गरीब ने खाया नहीं था तो वो इस बैग को लेकर के माइलो के साथ में एक ऐसे आइलैंड पर चला जाता है जहां पर उसकी मुलाकात मैरिन से होने वाली थी। ये मैरिन भी अथेना के योद्धाओं में से एक योद्धा थी जो कि बाकी निचले योद्धाओं को ट्रेन करने का काम किया करते थे। तो एक बड़े ऊंचे पहाड़ की परीक्षा को पार करते हुए सैया उस पहाड़ के ऊंचाई तक पहुंच तो जाता है, मगर मरीन को उस पर विश्वास ही नहीं होता कि वो एक योद्धा बनने के काबिल भी है या नहीं, इसलिए इनके बीच में झड़प हो जाती है। मगर सैया हार ना मान करके उस पहाड़ी की बिल्कुल ऊपरी चोटी पर पहुंच जाता है जहां का नजारा कुछ अलग ही बता रहा था। खैर यहाँ पर सैया का मकसद था सिर्फ अपनी बहन को ढूंढना। उसे इस धरती पर होने वाली जंग के बारे में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। तो यहाँ पर मरीन उसे कहती है कि तुमसे पहले और भी कई सारे योद्धा आए हैं मेरे पास ट्रेंड होने के लिए, मगर आखिर मैं तुम्हें क्यों सिखाऊं। जिस पर सैया का बताना था कि देखो मुझ पर विश्वास करो, मेरे अंदर पावर्स हैं, ये सभी कह रहे हैं कि तुम्हारे अंदर वो ऊर्जा है जिससे कि तुम जोडियाक के योद्धा बनोगे, मतलब कि अथीना के योद्धा। तो मरीन कहती कि ठीक है, इस पत्थर को तोड़ कर दिखाओ तभी मैं तुम्हारी ट्रेनिंग स्टार्ट करूंगी। हालांकि जब वो ट्राई करता है तो उसका हाथ टूट जाता है, मगर इस टेस्टिंग के दौरान कहीं ना कहीं मरीन को ये मालूम तो चल चुका था कि उसके अंदर वो वाली पावर ज़रूर है, बस खाली फोकस हिला हुआ है। तो अगर उस फोकस को पूरी तरीके से यूज़ किया जाए तो वो भी एक फाइनल जोडियाक योद्धा बनने के काबिल है। वहीं दूसरी तरफ अब कैसियोस पूरी तरीके से तैयार हो चुका था एक प्रोटोटाइप को लेकर के एक ऐसा योद्धा बन करके जो कि सैया को पूरी तरीके से खत्म कर पाए। अब जहाँ एक तरफ वो उसकी मौत के फरमान लेकर निकला था, वहीं दूसरी तरफ सैया अब मरीन के साथ मिलकर के योद्धाओं वाली ट्रेनिंग स्टार्ट कर चुका था। और अब धीरे धीरे करके ट्रेनिंग और भी ज्यादा हार्ड होती जाती है, मगर वो इसे पूरी तरीके से निभाता है और एट the end अपनी पूरी पावर का इस्तेमाल करके उस पत्थर को तोड़ ही देता है। मगर कहानी में एक छोटा सा ट्विस्ट भी आता है कि जब भी वो अपनी फुल पोटेंशियल या फिर पावर को एक्टिवेट करता है तो उसे कुछ विजन्स आते हैं जहां पर वो देख पाता है कि अथेना जो कि गुस्से में आकर के इस पूरी धरती को खत्म कर देगी। मगर दूसरा विजन ये भी था कि उसकी बहन पेट्रिशिया को जब गुराड़ लेने के लिए आई थी तो वहां पर खुद एलमन भी शामिल था। तो इस बात से गुस्से में आकर वो उस एलमन से बदला लेने के लिए तैयार हो जाता है, मगर बदला लेने से पहले उसे एक खास सूट की जरूरत थी। अब यहाँ पर मरीन उससे अपने फुल पोटेंशियल को इस्तेमाल करने की बात करती है, जहाँ पर उसे सूट तो मिल जाता है, मगर इस सूट को वो मरीन के खिलाफ इस्तेमाल करने लगता है और कहता है कि मुझे अब सिर्फ एलमन को खत्म करना है क्योंकि वही मेरा दुश्मन है। मरीन का कहना था कि तुम्हें पावर्स मिली तो है, मगर तुम अपने मकसद से भटक नहीं सकते। तुम्हारा मकसद है कैसी भी करके अथीना की रक्षा करना, जबकि तुम अपना मकसद चेंज करके अपनी बहन को ढूंढ लेना चाहते हो। अगर तुम नेगेटिव माइंडसेट रखोगे तो ये सूट तुम्हें नकार देगा, यानी कि ये पावर्स तुमसे चली जाएंगी। अब हालांकि इन दोनों के बीच में फाइट तो हो जाती है, मगर इस फाइट के दौरान नेगेटिव माइंडसेट की वजह से सैया के पास में से उसकी योद्धा वाली पावर्स चली जाती है। दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि नीरो आता है उसी बॉडीगार्ड के पास में और बताता है कि बताओ आखिर अथीना एक्टिवेट कब होगे। लेकिन वो एक रफ एंड टफ बंदा था तो वो कुछ भी बताता नहीं है कि हम लोग कहाँ पर रहते हैं, हमारा लोकेशन क्या है, सियाना अभी किस पोजीशन यानी कि कितने परसेंटेज तक पहुंच चुकी है अथीना बनने के। तो यहाँ पर नीरो अपनी एक खास पावर का इस्तेमाल करता है, जिसे कि चेंजमेंट ऑफ रियलिटी भी कहा जा सकता है, जहाँ पर वो एक बहुत बड़ा कीड़ा बन करके उस बॉडीगार्ड को डराता है, जहाँ पर वो फाइनली इनकी लोकेशन दे डालता है। तो हम केसियोस को देख पाते हैं जो कि बाकी अलग प्रोटोटाइप से भिड़ करके अपनी ताकत आजमाइश कर रहा था और फाइनली बताता है कि मैं अब तैयार हूँ उन सभी का खात्मा करने के लिए। वहीं दूसरी तरफ एलमन के पास आया होता है सैया, जो कि कहता है कि उस दिन मेरी बहन को अगवा करने में तुम्हारा भी हाथ था, मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। मगर तभी सियाना आकर उसे ले जाती है। वो कहती है कि मैं तुम्हें सारी सच्चाई बताती हूँ कि आखिर उस दिन हुआ क्या था। अब यहाँ से वो निकल पड़ते हैं इस आइलैंड से बाहर, जो कि उसे जाना बिल्कुल मना था, मगर सैया को सारी सच्चाई बताने के लिए ऐसा करना जरूरी था। अब बेसिकली वो सैया को बताती है कि देखो उस दिन जब एलमन पेट्रिशिया को अगवा करने आया था, मगर उसके पास में वो ताबीज नहीं मिला जो कि तुम्हारे पास में था, इसलिए उसने कुछ दिनों तक उसे पकड़ कर रखा, मगर वापस से छोड़ दिया। तो अब वो न जाने है कहाँ पर, मगर वो ज़िंदा है। दूसरी तरफ़ हम एलमन को देख पाते हैं, जो कि कहता है कि अब सियाना ने यहाँ से बाहर कदम रख लिया है। इसका मतलब ये है कि गुराड को पता चल जाएगा उसकी एनर्जी को ट्रैक करने के बाद में कि इस वक्त वो कहाँ पर है। अब ये जगह सेफ़ नहीं है। माइलो अब यहाँ की कमान तुम्हें अपने हाथ में लेनी होगी। कि तभी हम देख पाते हैं कि वहाँ पर गुराड के लोग पहुँच जाते हैं, जो कि इस पूरी जगह पर हमला करने लगते हैं। बहुत खतरनाक फाइट हो जाती है। इसी बीच माइलो भी उन सारे दुश्मनों से भिड़ पड़ता है। मगर सबसे खतरनाक बात ये थी कि इनका जो मुकाबला लीड कर रहा था, यानी कि कैसियोस, वो बहुत ज़्यादा ताकतवर था। खैर, अब तक यहाँ पर सियाना और सैया भी पहुँच चुके थे, जो कि केसियोस का मुकाबला करने लगते हैं। मगर इस वक्त केसियोस बहुत ज़्यादा ताकतवर था, क्योंकि उसके पास में प्रोटोटाइप वाली पावर थी। और अब जैसा कि सैया के पास में खुद की पेगासस वाले योद्धा की ताकत ही नहीं थी, दैट इज़ वाई वो खूब मार खाता है। इतना मार खाता है कि दांत टूट जाते हैं, पूरा मुँह का हुलिया बदल जाता है और ये सभी दुश्मन मिलकर के सियाना को ले जाते हैं ताकि उसके अथेना बनने से पहले ही उसे खत्म कर दिया जाए। हालाँकि इस वक्त इस आइलैंड पर सब कुछ खत्म कर देने के लिए एलमन ने यहाँ पर एक टाइम बॉम्ब भी लगा रखा था ताकि वो खुद को और बाकी सभी दुश्मनों को यहीं पर खत्म कर दे। मगर ये सभी दुश्मन अपना काम करने में कामयाब हो चुके थे, तो एंड में यहाँ पर सिर्फ़ माइलो और सैया ही बचते हैं, जिन्हें कि अब सियाना को बचाना था। वहीं दूसरी तरफ़ हम देख पाते हैं कि नीरो और गुराड मिलकर के सियाना के अंदर से अथेना को पूरी तरीके से खत्म करने लगते हैं। ये एक जोडिया का ऐसा तंत्र मंत्र का जाल था जिससे कि धीरे धीरे करके उसके अंदर के अथेना मरने लगी थी। मगर जैसा कि इन सुपर हीरो योद्धाओं के अंदर एक खास बात थी कि जैसे ही अपनी एनर्जी रिलीज़ करते हैं, इनके सिग्नल्स दूसरे योद्धाओं को मिलना स्टार्ट हो जाया करते हैं। तो इसी वजह से सैया उनकी लोकेशन को ट्रैक करता हुआ वहाँ पर पहुँच जाता है और सीधा आसमान से ही उस आइलैंड पर लैंड करता है, वो भी विथ कवच, जो कि अब था सुपर पावर वाला। अब यहाँ पर उसकी मुलाकात उसके पुराने दुश्मन कैसियोस से होती है, जहाँ पर अब इन दोनों के बीच में एक ज़बरदस्त जंग होती है। मगर सिर्फ़ एक ही लात के अंदर कैसियोस मारा जाता है। अब यहाँ पर वो अथेना को बचाने की कोशिश करता है कि तभी यहाँ पर नीरो बीच में आ जाता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगा कि तुम ही सिर्फ़ अकेले योद्धा हो। अब बेसिकली वो भी योद्धाओं में ही शामिल था। जिस तरीके से सैया के पास में पेगासस वाली पावर थी, वैसे ही नीरो के पास में फीनिक्स वाली पावर थी, जो कि उसे एक ताबीज से ही मिली थी। और मरीन ने उसे भी ट्रांसफॉर्म किया था, मतलब उसे भी ट्रेनिंग दिलवा करके उस ताबीज के थ्रू एक सूट दिलवा दिया था। हालाँकि यहाँ पर गुराड थी, उसके पास में भी गोल्डन सूट वाले ताबीज की पावर थी, मगर वो खैर मूवी के एंड में पता चलेगा कि उसका क्या हुआ। तो अब यहाँ पर पेगासस और फीनिक्स के बीच में बहुत बड़ी जंग हो जाती है, ये लोग आपस में ही भिड़ जाते हैं। अब जब फीनिक्स का मकसद था कैसे भी करके इस जंग को जीत करके अथेना को खत्म कर देना ताकि वो अपने गुस्से से पूरी दुनिया ना तबाह कर दे, वहीं दूसरी तरफ़ उसके रक्षक पेगासस का ये मानना था कि अगर अथेना को समझाया भी जाए, उसके गुस्से को कंट्रोल किया जाए, तो वो युद्ध और ज्ञान की देवी है तो अपने ज्ञान से इस पूरी दुनिया को और भी ज़्यादा निखार सकती है, यानी कि डेवलप कर सकती है। अब इस बड़ी चलती जंग के बीच में इन दोनों में खूब मुकाबला होता है। ये लोग कभी कभार एक दूसरे पर हावी होने की कोशिश करते हैं, मगर एट the end एक बड़े धमाके की वजह से ये सभी नीचे गिर पड़ते हैं। अब इसी बीच जो जोडियक वाली मशीन थी इनकी, वो पूरी तरीके से टूट जाती है और अथेना का जो लास्ट अंश था वो उसकी मदद से इस ह्यूमन फॉर्म को अपने एक्चुअल गॉडेस वाले फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर लेती है। मतलब कि ये पूरी तरीके से देवी बन चुकी थी मरने से पहले ही, और अब गुस्से में आकर इस धरती को ही खत्म करने वाली थी कि तभी कहानी का मेन हीरो यानी कि अपना सैया बनकर पहुंचा होता है पेगासस और उसे समझाता है कि देखो तुम्हारे अंदर इतनी पावर है कि तुम्हारे गुस्से से कहीं ये दुनिया खत्म ना हो जाए, कई सारे मासूम लोग मारे जाएंगे और जब देवी देवताओं को पूजने वाले लोग ही नहीं बचेंगे तो फिर तुम्हारी ताकतों का भी क्या ही फायदा। ये सारी बातें अब देवी अथीना को समझ में आती है और वो अपने गुस्से को शांत कर लेती है और एट the end वापस एक ह्यूमन फॉर्म में धरती पर गिर जाती है। हालांकि उसका ह्यूमन फॉर्म जरूर था मगर उसके अंदर अभी भी देवी वाली शक्तियां जरूर थी, जिससे कि सबसे पहले तो वो अपने बॉयफ्रेंड यानी कि सैया को पूरी तरीके से हील करती है एंड then अपनी माँ के हाथ भी ठीक कर देती है, क्योंकि उनका मन अब बदल चुका था। अब जहाँ एक तरफ एंड के अंदर माइलो, सैया और सियाना एक अलग राह पर निकल चुके थे उन सभी बाकी के योद्धाओं को ढूंढने के लिए, क्योंकि जिस तरीके से अथीना यानी कि देवी की पावर्स एक्टिवेट हो चुकी है तो बुरे देवता उसे मारने के लिए इस धरती पर जरूर आएंगे, तो उनसे मुकाबला करने के लिए बाकी अलग योद्धाओं की भी जरूरत पड़ेगी। वहीं दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि अब नीरो के हाथ में गोल्डन कवच वाला ताबीज लग चुका था और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ में शानदार movie यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक एंड comment करके जरूर बताइएगा, और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं then please do subscribe this channel, क्योंकि ऐसी वीडियोस लाने में सचमुच बहुत मेहनत लगती है। काफ़ी टाइम से मैं साउथ की मूवीज़ ला रहा था, अपने मेन निश यानी कि हॉलीवुड मूवीज़ के लिए जो ये चैनल शुरू किया था वो लाना ही बंद कर दिया था क्योंकि उस पर व्यूज़ कम आ रहे थे। पर खैर मैं व्यूज़ का भूखा नहीं हूँ, मैं हूँ एक सच्चा क्रिएटर जो कि सिर्फ अच्छी मूवीज़ को आप लोगों के लिए डिलीवर करना चाहता हूँ। इस movie में सचमुच दम था, अच्छे सी जी आई, वी एफ एक्स और ग्राफिक्स का यूज़ हुआ था। That is why I bring this movie for you guys. अगर ऐसी और वीडियोज़ देखना चाहते हैं then comment section में मूवीज़ का नाम लिखकर बता दीजिएगा, मैं जल्द से जल्द कोशिश करूंगा कि उन्हें आप तक पहुंचा सकूं। So guys, thank you so much for watching this long video. Next video जल्द ही आएगा, सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।